टॉपिक है Principles of Communication, यानी कि आज हम पढ़ेंगे कम्युनिकेशन प्रोसेस में, नहीं तो एक कम्युनिकेशन स्टेप में क्या-क्या प्रिंसिपल्स होते हैं, क्या-क्या सिद्धांत हम उसमें देख सकते हैं। हम आज उसके बारे में पढ़ेंगे। हमें पता है कम्युनिकेशन क्या होता है। कम्युनिकेशन एक ऐसा प्रोसेस होता है जिससे क्या है, किसी के भी आइडियाज़, किसी के थॉट्स हो, नहीं तो किसी के नॉलेज हो, वो एक इंसान से दूसरे इंसान तक फैलने का जो ज़रिया होता है, एक प्रोसेस होता है, उसी को हम कम्युनिकेशन कहते हैं। उसके अंदर हम देखेंगे कि कितना उसके प्रिंसिपल्स हैं, कितने सिद्धांत हैं, हम उसके बारे में डील करेंगे, जिसमें हम मेनली क्या है सेवन प्रिंसिपल्स देख सकते हैं। सबसे पहला है क्लैरिटी। क्लैरिटी मतलब हम जो भी चीज़ किसी भी इंसान से बोलते हैं, किसी भी इंसान से हमें कम्युनिकेट करना होता है, तो हमारे वर्ड्स क्या होते हैं वो क्लियर होना चाहिए। यानी कि हम जो भी बोलते हैं वो सही तरीके से होना चाहिए और वो क्लियर तरीके से होना चाहिए कि सामने वाला उसको इसी तरीके से वो समझ सके और अंडरस्टैंड कर सके। तो क्लैरिटी का मतलब यही है कि क्लियर होना, नहीं तो बहुत स्पष्ट होना। अगला है कॉन्साइज। कॉन्साइज का मतलब है हर जो भी आ, हम चीज़ों के बारे में बात करते हैं, कोई भी कॉन्वर्सेशन होता है तो कोई नहीं चाहता कि बहुत बड़ा लंबा चौड़ा सा कॉन्वर्सेशन हो। हर कोई चाहता है कि छोटे में बात क्या है वो समझ में आ जाए। तो कॉन्साइज का मतलब वही है कि हम किसी से भी कम्युनिकेट करते हैं तो क्या है, ब्रीफ रीच, ब्रीफ तरीके से उसको कम्युनिकेट करना चाहिए, यानी कि बहुत शॉर्ट वे में उसको समझना चाहिए कि उसका जो भी टॉपिक क्या है और उसके बारे में क्या बोला है, वो शॉर्ट में समझाने को ही हम कॉन्साइज कह सकते हैं। फिर आता है ऑब्जेक्टिविटी। ऑब्जेक्टिविटी का मतलब होता है किसी भी कम्युनिकेशन में एक टॉपिक का होना ज़रूरी होता है, यानी कि कोई भी कम्युनिकेशन हम करते हैं तो उसमें एक पर्पस होता है कि किस उद्देश्य से वो कम्युनिकेशन हो रहा है, उसी को हम ऑब्जेक्टिविटी कहते हैं। यानी कि किसी भी एक टॉपिक के ऊपर, किसी भी एक पॉइंट के ऊपर कम्युनिकेशन होना, उसी को हम ऑब्जेक्टिविटी कहते हैं। फिर आता है कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी का मतलब होता है एक लेवल में जाना, यानी कि हम जब भी किसी से कम्युनिकेट करता है करते हैं तो क्या है, हम एक ही चीज़ के बारे में क्या है, हम कंसिस्टेंट वे में जाते हैं। ऐसे नहीं कि आज किसी और टॉपिक के बारे में बात करा, कल किसी और टॉपिक के बारे में, एंड बीच में तुम्हारा मूड चेंज हो गया, नहीं तो टोन चेंज हो गया, तो सामने वाला इंसान सही तरीके से नहीं समझ सकता है। तो उसके लिए क्या है, एक कम्युनिकेशन को सही तरीके से समझने के लिए, उसको एक्सेप्ट करने के लिए क्या है, उसमें एक कंसिस्टेंसी होना चाहिए। यानी कि एक टाइम टू टाइम क्या है, सही चीज़ के बारे में कि हमने आज कोई चीज़ के बारे में बता दिया, और अगले दिन हमने कोई और चीज़ ही बता दी, फिर हमने फर्स्ट डे जो डील किया था उसी चीज़ पे वापस आए तो आसानी से समझने में प्रॉब्लम हो जाती है। वैसे ही कंसिस्टेंसी होता है, यानी कि एक लेवल बाय लेवल नहीं तो स्टेप बाय स्टेप जो भी समझाना होता है, जो कम्युनिकेशन होता है, उसी को हम कंसिस्टेंसी कहते हैं। फिर आता है कंप्लीटनेस। कंप्लीटनेस का मतलब होता है पूर्णता, यानी कि जो भी हम कम्युनिकेशन करें, जो भी हम बात करें, उसमें एक कंप्लीटनेस होना चाहिए। यानी कि जब भी हम बात करें, ऐसे नहीं कि आधा अधूरा छोड़ के वो कम्युनिकेशन हो। कम्युनिकेशन हमेशा पूरा होना चाहिए। अगर हमें पेशेंट से कम्युनिकेट करना है तो हम उसे किसी भी प्रोसीजर के बारे में समझा रहे हैं तो वो पूरे तरीके से समझाएं, ना कि आधा अधूरा छोड़ के और आज एक चीज़ के बारे में समझा दिया और उसके बारे में दो तीन दिन बाद समझाना, ऐसा नहीं होता। एक कंप्लीटनेस के बाद, ताकि पेशेंट को भी क्या है एक लेवल से समझ में आए, वो ईज़िली उसको एक्सेप्ट कर सके, अंडरस्टैंड कर सके, इसलिए एक कंप्लीटनेस यानी कि पूर्णता होना ज़रूरी है। फिर आता है रेलेवेंस। रेलेवेंस मतलब जिस भी चीज़ के बारे में हम बात करें वो रेलेवेंट होना चाहिए, यानी कि वो सही होना चाहिए। हम बना बना के कोई बात या कोई कम्युनिकेशन नहीं करना चाहिए। हम जिस भी टॉपिक के बारे में बात करें वो रेलेवेंट होना चाहिए, वो मान मान्यता होनी चाहिए उस बात की, उसी को हम रेलेवेंस कहते हैं। अगला है ऑडियंस नॉलेज, यानी कि जब हम कम्युनिकेट करते हैं तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम ये चीज़ जानने की कोशिश करेंगे कि हमें जो सुन रहा है यानी कि जो रिसीवर होते हैं, क्या वो सही तरीके से समझ पा रहे हैं, क्या उनकी नॉलेज उस तरीके तक पहुंच रहा है। यानी कि जब भी क्लास में अगर कोई भी स्टूडेंट को समझाते हैं तो एक टीचर क्या करती है, सबसे पहले वो पूछती है कि उस टॉपिक के बारे में उन्हें क्या नॉलेज है, उसके बाद वो समझाती है और फिर उसके बाद क्वेश्चंस पुट ऑन करती है कि जो भी समझाया है क्या वो सही तरीके से उन्हें समझ में आया है, नहीं तो सही तरीके से वो अंडरस्टैंड कर पाए। उसको समझने के लिए क्या है, ऑडियंस नॉलेज का चेक करते हैं, उसके लेवल को चेक करते हैं, यानी कि पता चलता है उससे कि जो भी ऑडियंस है, जो रिसीवर है, वो कितने अच्छे से हमारे कम्युनिकेशन को समझ पाया है, नहीं तो उसका प्रीवियस नॉलेज कैसे था। तो ये था आज का टॉपिक जिसमें हमने डील किया Principles of Communication, जिसमें हमने सात प्रिंसिपल्स के बारे में डिटेल में पढ़ा है। अगर इससे रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम है, कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। Thank you.